हेलो गाइस, मैं अमरीश शर्मा। हमारा आज का सेशन synonyms का ऐसा सेशन, ऐसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए आने ही आने हैं, जो आपके लिए अब ना आए तो इन फ्यूचर आपके लिए एक रामबाण सिद्ध होंगे। हमारे ये सेशन synonyms का सेशन काफ़ी लंबे समय के बाद आपके समक्ष आपको ये देखने के लिए मिलेंगे। तो नंबर वन स्टार्ट करते हैं synonyms, समानार्थी शब्द। डिफ्लेक्ट, बुरे कार्य पर जाना। इसमें सबसे अच्छी बात क्या होगी कि आपको जो एक मीनिंग होगी उसका तो अर्थ आपको मिलेगा ही, आपके समक्ष होगा। जो उसके चार ऑप्शन होंगे, जो उसमें से आपको राइट ऑप्शन चूज करना है, उसके चारों के ऑप्शन भी हिंदी अर्थ भी आपके सामने दिए जाएंगे। तो नंबर वन है थर्टी वन डिफ्लेक्ट, बुरे मार्ग पर जाना। ऑप्शन ए में है फ्रस्ट्रेट, परेशान। बी में है चीट, धोखा देना। राइट ऑप्शन है प्रीवर्ट, सही मार्ग से हटना। ऑप्शन क्या था इसका थर्टी वन का? डिफ्लेक्ट, बुरे कार्य पर जाना अर्थात सही मार्ग से हटना। तो उसका राइट ऑप्शन होगा सी प्रीवर्ट। ऑप्शन डी में दिया है डिप्रेस, उदास रहना। नेक्स्ट नंबर थर्टी टू डोल, विलंब करना। ऑप्शन ए में है एक्सिस, आंकना या निर्धारित करना। बी में है एविलेट, मूल्यांकन करना। सी में है फिकली, चप्पल। और राइट ऑप्शन लोइटर, लोइटर अर्थात देरी करना। डोल विलंब करना अर्थात देरी करना। तो थर्टी टू का राइट ऑप्शन हुआ लोइटर, देरी करना। नेक्स्ट नंबर थर्टी थ्री एग्जुबेंट्स, अत्याधिक। ऑप्शन ए में है ओड, विचित्र। बी में दिया हुआ है रेडिकुलस, मजाकिया या हास्यपद। इसका राइट ऑप्शन होगा एक्सीव, अत्याधिक। थर्टी थ्री का एग्जुबेंट का अत्याधिक का राइट ऑप्शन होगा सी एक्सीव, अत्याधिक। डी में दिया है थ्रेटनिंग धमकी देना। Next number thirty four, pivotal, pivotal महत्वपूर्ण। ऑप्शन ए में है मूवेबल घूमने योग्य, इसका पिवटल का महत्वपूर्ण का राइट ऑप्शन होगा बी करसील महत्वपूर्ण, करसील महत्वपूर्ण। ऑप्शन सी में दिया है इंटरनल आंतरिक, डी में दिया है मैकेनिकल यांत्रिक। Next number thirty five vulgar assist. Option A में दिया है थॉटलेस विचारहीन, जिसमें विचार उत्पन्न ना हो, वो निष्ठुर हो, कुछ सोचता ना हो। तो बी में दिया है अनकाइंड निर्दयी, और वल्गर एसिस्ट का राइट ऑप्शन है कोरेज एसिस्ट खुरदरा या रूखा, जिसमें भावनाओं का अभाव हो। ऑप्शन डी में दिया है लिटरेट, लिटरेट अशिक्षित, अशिक्षित अर्थात अनपढ़ व्यक्ति। नेक्स्ट नंबर और आज के सेशन का हमारा last, last two questions, two meanings. Thirty six obverse विपरीत। ऑप्शन ए में दिया है बीटर तीखा, ऑप्शन बी में रिवर्स वापस लौटना, इसका राइट ऑप्शन होगा ऑब्जर्व विपरीत का राइट ऑप्शन होगा अपोजिट विपरीत। तो छत्तीस का राइट ऑप्शन क्या होगा? सी अपोजिट। डी में क्या दिया है? एडवर्स दरिद्र या बहुत बुरा। नेक्स्ट और लास्ट नंबर हमारा मीर्थ खुशी प्रसन्नता। ऑप्शन ए में दिया है सोरो दुख, ऑप्शन बी में दिया है इंथेसम उत्साह, ऑप्शन सी में दिया है एडवेंचर साहसिक कार्य, ऑप्शन डी में दिया है मिजमेंट खुशी। तो ऑप्शन सैंतीस का हमारा राइट ऑप्शन होगा मिर्त खुशी प्रसन्नता का क्या होगा? ऑप्शन डी मिनिमेंट खुशी। तो गाइस इस प्रकार से हमने अपने छः से सात synonyms को याद किया।
तो इस प्रकार से आपको एक ऑप्शन याद करने से पांच मीनिंग्स याद होती हैं, यानी कि चार तो आपके ए बी सी डी, चार मीनिंग तो आपकी हैं और एक आपका क्वेश्चन, आपके क्वेश्चन का मीनिंग ये आपके याद होते हैं। तो गाइज आपको इसकी फेयर नोटबुक में नोट करने हैं ताकि इन फ्यूचर आपके ये कभी भी काम आ सके। जो भी आपका कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होगा इन फ्यूचर, जिस एग्ज़ाम में भी आप बैठेंगे उसमें आपको भविष्य में कोई तकलीफ ना हो। जहाँ पर भी आपको English में synonyms, antonyms, one word substitutions या होमोफोन्स देखने को मिलेंगे, मैं डेली आपके लिए शायद कल आपके समक्ष में अपोजिट वर्डों का antonyms के आठ से दस क्वेश्चन आपके समक्ष पेश करूंगा। तो इन सब को आपको क्या करना है, ये फेयर नोटबुक में नोट करने हैं ताकि आपके पास एस ऐसी डिक्शनरी उपलब्ध हो, आप उसको इन फ्यूचर में कभी भी देख पाएँ और आपका शब्द समूह इतना स्ट्रोंग हो कि आप कभी भी किसी समस्या से ना घबराएं और हर समस्या का सामना आप आसानी से कर पाएँ। क्योंकि शब्द सब्जेक्ट आपका कुछ भी क्यों ना हो, हिंदी हो, English हो, कुछ भी क्यों ना हो, ए टू जेड, आपके लिए शब्दों का चयन करके आपके समक्ष लाना, प्रस्तुत करना और उसको आपकी डिक्शनरी में अंकित कराना, ये एक बहुत टेढ़ी खीर है। तो आपको अभी से जितनी एज आपकी कम रहेगी, आप इसको डिक्शनरी में बनाएंगे, एक नोटबुक में नोट करेंगे, जो आपके लिए एक शब्द समूह भंडार होगा। और जब आप इतने सक्षम हो जाएंगे कि किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में, किसी परीक्षा में बैठने के लिए आप, आपकी एज उस एज की होगी कि आप उस एग्ज़ाम को दे पाएँ, तो उस समय ये आपके लिए एक ऐसा पुल का कार्य करे, ऐसे ब्रिज का कार्य करेगी कि आपके लिए चाहे सागर ही क्यों ना हो, ये बांध आपका ऐसा होगा कि उस सागर पे ही बांध दिया जाएगा। आपके शब्दों का बांध इस प्रकार का बांध होता है कि ये ना होते हुए भी, ना दिखाई देते हुए भी एक ऐसा बांध है कि आपको हर परीक्षा को सफल कराने की पूरी पूरी गारंटी रखता है। तो गाइज आप सभी को आज से ही और अभी से भी आप ये ना माने कि मुझको इस परीक्षा में बैठने के लिए अब काफ़ी देर हो चुकी है, मेरी एज काफ़ी हो चुकी है, मैं टेंथ में हूँ या बी ए बी कॉम में हूँ, जिस एज में भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपको हमें फॉलो करना है और हमारी वीडियो को वॉच करना है।